Congress नेता Rahul Gandhi की LokSabha सदस्यता खत्म होने के बाद संसद में सियासी संग्राम मचा हुआ है। विपक्ष एकजुटता के साथ केंद्र की BJP सरकार को घेरने की कोशिश कर रहा है। इसी बीच सोमवार को Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन समेत तमाम Congress के नेता काले कपड़ों में संसद पहुंचे। यहां तक कि soniyagandhi ने भी काले बॉर्डर की साड़ी पहनी थी और वो भी सांसदों के साथ प्रोटेस्ट कर रही थी। Adani और Rahul के मुद्दे पर संसद को लेकर हंगामा मचा रहा और इसी वजह से पार्लियामेंट सेशन भी स्थगित कर दिया गया और इसके बाद दोनों सदनों को स्थगित कर दिया गया। माना जा रहा है कि LokSabha सचिवालय द्वारा Rahul की सदस्यता रद्द करने के फैसले के विरोध में ही तमाम विपक्षी और कांग्रेसी नेता काले कपड़ों में पार्लियामेंट पहुंचे थे। पहले तो कांग्रेसी सांसदों ने, नेताओं ने पार्लियामेंट के अंदर प्रोटेस्ट किया। गांधी जी के स्टेचू के सामने जमकर नारेबाजी हुई। इसके बाद बड़ी संख्या में Congress नेता का पार्लियामेंट से बाहर विजय चौक पर इकट्ठा होकर जेपीसी की मांग करने लगे। बड़ी संख्या में नेताओं ने अपनी मांग दोहराई। जेपीसी और सरकार के विरोध में Congress का साथ देने में जो विपक्षी दल थे उनमें DMK, Sapa, Janata Dal U, BRS, CPM, RJD, NCP, CPI, IUML, MDMK, KC, TMC, RSP, Aam Aadmi Party, Jammu Kashmir National Conference, Shiv Sena Uddhav गुट के नेता शामिल थे। दरअसल सबसे पहले मल्लिकार्जुन खड़गे जो Congress अध्यक्ष है उनके चैम्बर में एक बैठक हुई। उसके बाद तमाम लोग बाहर निकले, अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन करने लगे। दोस्तों, आप इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं, क्या सोचते हैं, अपना कमेंट लिखकर जरूर बताएं। साथ ही इस चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको एक्सक्लूसिव अपडेट मिलती रहे।